हेलो फ्रेंड्स, सबका बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल पर। दोस्तों, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए क्योंकि हम लेकर आते हैं सपना और अंशु की लेटेस्ट अपडेट। और साथ ही नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करना ना भूलें ताकि जब भी हम न्यू वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिए, साथ ही comment सेक्शन में अपना ओपिनियन रखना ना भूलें।
भूले।
दोस्तों, comment सेक्शन ऑडियंस के लिए है, लेकिन comment करते वक्त एक बात का ध्यान रखिए कि आपका comment रिस्पेक्टफुल होना चाहिए ताकि पढ़ने में भी हमको कोई दिक्कत ना हो, देखने वालों को भी कोई प्रॉब्लम ना हो। चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो।
दोस्तों
दोस्तों, आप सब जानते हैं कि सपना ने अपने ऑडियंस से एडवाइस मांगी थी कि अब उन्हें शिफ्ट होना चाहिए या नहीं होना चाहिए, क्योंकि उन्हें बहुत ज़्यादा दिक्कत हो रही थी वहाँ पे रहने में। ये तो हम सब जानते हैं कि हर किसी की सोच और मेंटालिटी एक जैसी नहीं हो सकती, तो सबने अलग अलग एडवाइस दी। लेकिन यहाँ पे सपना ने उन लोगों की एडवाइस ली जिन लोगों ने सपना को यहाँ से शिफ्ट होने के लिए एडवाइस दी थी। और सपना एक ब्लॉक के बाद ही कहीं ना कहीं यहाँ से ग्वालियर से शिफ्ट हो गई।
इसका
इसका रीजन भी सपना ने बताया कि भाई उनके मायके वालों को आने जाने में बहुत ज़्यादा दिक्कत होती थी, इस वजह से वो शिफ्ट कर रही हैं।
अब दोस्तों
दोस्तों, जैसे हमने बताया कि हर एक इंसान की मेंटालिटी अलग अलग है, इस वजह से कुछ लोगों ने इतने सारे सवाल उठाए हैं सपना के इस डिसीजन को लेकर कि मैं क्या ही कहूँ। चलिए मैं आपको सबसे पहले बताता हूँ कि सपना के ऊपर लोगों ने क्या सवाल उठाए। सबसे पहले लोगों का कहना है कि बड़ी मुश्किल में यहाँ पे ग्वालियर में शिवी ने और उसके परिवार ने सपना के लिए बहुत मुश्किल से फ्लैट ढूंढा था और उनकी बेटी यानी आरू की एडमिशन करवाई थी। अब इतनी जल्दी में ऐसा क्या हो गया कि उनकी मेहनत पर सपना ने पानी फेर दिया। साथ ही कुछ लोगों का ये भी कहना है कि सपना क्या अपने लिए मुसीबत मोल रही है, क्या वो मुसीबत को न्योता दे रही है, ये ऐसा लोगों ने क्यों कहा, उसका भी जवाब देंगे आपको। साथ ही लोगों का ये भी सवाल है कि भाई आखिर शिवी सपना से मिलकर क्यों नहीं गई। दोस्तों, आपको बता दें इस सवाल को लेकर लोग शिवी के comment सेक्शन तक पहुंच चुके हैं और उसे बहुत ही ज़्यादा परेशान किया जा रहा है। जितने उनके comment सेक्शन में पॉजिटिव comment नहीं है, उतने सवाल यहाँ पे सपना के ऊपर लोगों ने शिवी से पूछे हैं, उसका क्या जवाब दिया है शिवी ने वो भी आपको बताएंगे। साथ ही आपको ये बात भी बताएंगे लोगों ने ऐसा क्यों कहा कि भाई कर भला तो हो बुरा। आखिर में आपको ये भी बताएंगे कि जब सपना के मायके वाले उनके लिए ढाल बनकर खड़े हैं तो क्यों कुछ लोगों के पेट में दर्द हुआ जा रहा है। लोगों का कहना है कि भाई एक ऐसे मायके वाले हैं सपना के लिए चट्टान बनकर खड़े हैं।
जो
चलिए आपको इन सारे सवालों का जवाब देते हैं। दोस्तों, एक ही रिक्वेस्ट है वीडियो शुरू करने से पहले कि वीडियो को फुल वॉच करें ताकि आपको पूरी इन्फॉर्मेशन मिले। देखिए, आधी अधूरी इन्फॉर्मेशन लेकर कुछ फायदा नहीं है, आप मेरे पर ही उंगलियां उठाएंगे और कहेंगे कि भाई हमने आपको सारी इन्फॉर्मेशन नहीं दी, तो इसलिए पूरी इन्फॉर्मेशन के लिए वीडियो को फुल वॉच करें। दरअसल सपना को लेकर बहुत ही लोगों के मन में एक बहुत बड़ा कंसर्न है कि भाई आखिर सपना गई कहाँ पर, इतनी जल्दी सपना ने घर क्यों छोड़ा।
आरू की मिड स्कूल को बीच में ही छोड़कर यहाँ पे सपना क्यों चलेगी? क्या सपना को कोई नया घर मिल गया? क्या उनके ससुर जी ने अपना मथुरा वाला घर सपना को दे दिया? ये भी यहाँ पे अफवाहें उड़ाई जा रही हैं social media पर। या तो लोग कह रहे हैं क्या भाई सपना को कोई बहुत अच्छा सस्ते रेंट पर घर मिल गया, इस वजह से यहाँ पे सपना इतना जल्दी यहाँ से शिफ्ट हो गई, या फिर शिवी के साथ उसका मन मुटाव हो गया, इस वजह से ग्वालियर में अब सपना को सपोर्ट करने वाला कोई नहीं है, इसलिए वो वहां से चली गई।
या
आखिर क्या है पूरा माजरा, चलिए आपको बताते हैं।
हैं।
दोस्तों सबसे पहले आपको बता दें कि लोगों का कहना है कि भाई राजस्थान और जयपुर से जब से शिवी और यहाँ पे सपना घूमकर आई हैं तब से इन दोनों के दोस्ती के बीच में कोई गैप आ गया है। दरअसल लोगों ने इसलिए ये कहा कि भाई यथार्थ के बर्थडे में भी यहाँ पे सपना नहीं आई और यहाँ पे शिवी ने सपना का नाम तक नहीं लिया। लेकिन दोस्तों आपको बता दें कि ये इनकी सोच बिल्कुल ही गलत है, क्योंकि ये जो यथार्थ का वीडियो है वो पिछले साल का है, इस साल का नहीं है। इस वजह से उसमें सपना दिखाई नहीं दे रही है। और उस वक्त पिछले साल यहाँ पे राजवीर जी की डेथ हो गई थी, इस वजह से सपना शिवी के बेटे के बर्थडे पर नहीं आई थी। दरअसल जो लोग जानना चाहते हैं कि भाई आखिर सपना कहाँ गई है, उन्हें उनका नेगेटिव वे में मत लीजिए, क्योंकि वो उनका कंसर्न है। देखिए कोई फैमिली मेंबर मेंबर अगर हमसे दूर चला जाता है तो हमें उसकी फिक्र होती है, लेकिन वहीं दूसरे लोगों को कहना है कि भाई आप क्यों जानना चाहते हो कि सपना कहाँ गई है, क्यों आप उसकी इंफॉर्मेशन लीक करना चाहते हो, ये उसकी कॉन्फिडेंशियल इंफॉर्मेशन है, ये लोगों के पास नहीं पहुंचनी चाहिए। पिछली बार जब ग्वालियर का एड्रेस यहाँ पे लोगों को पता चला तो सपना को बहुत ज़्यादा इनसिक्योरिटी और घबराहट, इस वजह से लोगों का कहना है कि आप बिल्कुल भी पता करने की कोशिश ना कीजिए कि आखिर सपना किस लोकेशन पर गई है, क्योंकि उसकी इंफॉर्मेशन अगर लीक हुई इस बार तो वो बहुत ज़्यादा इनसिक्योर हो जाएगी।
हुई।
दोस्तों ये सारी बहुत बातें सुनकर ऐसा लगता है कि दोनों ही पक्षों के लोग अपनी अपनी जगह पर ठीक है, क्योंकि एक जगह पर लोग चाहते हैं कि उसकी इंफॉर्मेशन पता चले, एटलीस्ट वो जो शहर में रहती है वो पता चले, क्योंकि हमें फिक्र है।
इस
इसके पीछे उन लोगों की ये सोच है कि अगर हम आसपास रहते होंगे तो ज़रूर सपना की मदद करेंगे, और दूसरी तरफ वो लोगों का कहना है कि भाई आप अगर ये इंफॉर्मेशन लीक करवा देंगे तो ना को कुछ असामाजिक तत्व नुकसान पहुंचा सकते हैं।
सब
अगर दोस्तों इसी बीच आपको ये भी बता दूं कि कहीं ना कहीं सपना ही अपने ऊपर मुसीबत को इनविटेशन दे रही है, क्योंकि कल के व्लॉग में सपना ने कहा कि मैं आपको आपके घर का होम टूर करवाऊंगी, और आपने देखा था पिछली बार भी जो घर का होम टूर सपना ने करवाया, वो जो मुसीबत उनके ऊपर आई वो कहीं ना कहीं उस होम टूर की वजह से ही आई। इस वजह से सपना ने होम टूर का वीडियो भी डिलीट कर दिया था। दोस्तों मुझे ये बात comment सेक्शन में ज़रूर बताना कि सपना को होम टूर देना चाहिए या नहीं देना चाहिए, क्योंकि कुछ लोगों ने comment सेक्शन में सपना को कल एडवाइस दे दी थी कि अपने घर का होम टूर बिल्कुल मत देना, क्योंकि दोस्तों सपना को लाखों लोग वॉच करते हैं और कहीं ना कहीं जो लोग उसके आसपास रहते हैं वो उनका इंटीरियर देखकर भी समझ जाएंगे कि भाई सपना कहाँ रहती है। साथ ही आपको ये भी बता दें कि अब यहाँ पे लोगों ने शिवी को कहा कि भाई कर भला तो हो बुरा, क्योंकि इतनी ज़्यादा हेल्प शिवी और उसके परिवार ने की थी जब सपना यहाँ से शिवपुरी से ग्वालियर आई थी।
यहाँ
तो अब यहाँ पे आखिर वक्त वह जब ग्वालियर से एग्जिट किया सपना ने तो उस समय पर शिवी यहाँ पर गुड बाय बोलने भी सपना को नहीं आई, ना ही सपना ने अपने व्लॉग में शिवी का नाम लिया। तो कहीं ना कहीं लोगों को लगता है कि शिवी और सपना के बीच में मनमुटाव हो गया है जब से वो लोग राजस्थान से लौटे हैं। लेकिन अगर दोस्तों ऐसा होता तो जब यहाँ पे सपना कार लेने गई तो उस समय पर शिवी उसके साथ कैसे थी? मुझे ऐसा लगता है कि उन लोगों को इतनी जल्दी कोई कंक्लूजन पर नहीं आना चाहिए जब तक सपना सारे सवालों का जवाब नहीं देती। और सपना ने कल अपने व्लॉग में कहा भी था कि जितने भी आपके सवाल है उसका जवाब मैं नेक्स्ट व्लॉग में ज़रूर दूंगी। तो उन लोगों को पेशेंस रखना चाहिए और इनके जवाब का इंतज़ार करना चाहिए। दोस्तों एक तरफ कल सपना ने अपने व्लॉग में ये डिस्क्लोज नहीं किया कि वो कहाँ जाकर शिफ्ट हुई हैं, लेकिन इनकी एक डिसीजन की बहुत ज़्यादा मैं रिस्पेक्ट करता हूँ। लेकिन एक तरफ जब लोगों का कहना है कि आप नानी नाना के घर जा रहे हो तो कहीं ना कहीं आपने संकेत दे दिए हैं कि आप कहाँ जाकर शिफ्ट हुई हो। लोगों का कहना है कि अगर आपको ये सारी इन्फॉर्मेशन कॉन्फिडेंशियल रखनी थी तो आपको ये चीज़ भी नहीं दिखानी चाहिए थी। साथ ही आपको ये भी बता दूं कि कुछ ट्रोलर्स ऐसे हैं जिनके पेट में दर्द होता है जब उनके मायके वाले सपना की सपोर्ट करते हैं। उनका कहना है कि भाई ये लोग कोई सपना के सगे नहीं है, जब तक सपना के पास पैसा है तब तक वो लोग सपना को सपोर्ट करेंगे, जब सपना के पास पैसा नहीं रहा तो देखना क्या होगा। लगे हाथ सपना को ये भी एडवाइस दे, दे दी लोगों ने कि भाई हमेशा शासन अपने पास रखना, पूरा पैसा हर चीज़ अपने पास रखना, क्योंकि ये यूट्यूब है, कब यहाँ पे व्यूज़ मिलेंगे नहीं मिलेंगे ये किसे नहीं पता, क्योंकि लाइफ में और बिजनेस में हमेशा अप्स एंड डाउन चलते रहते हैं। दोस्तों आप कितना सहमत और असहमत है ये सारी बातों से हमें comment सेक्शन में ज़रूर बताना, लेकिन रिस्पेक्टफुली। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिए। Thank you.